नेक्स्ट हमारे cell organelles की, जिसका नाम है क्या, mitochondria. Mitochondria का शेप बड़ा ही मजेदार होता है, सॉसेज लाइक शेप होता है इसका, but may be spherical, oval और सिलेंड्रिकल। ओवल भी बोल सकते हैं, सिलेंड्रिकल भी बोल सकते हैं, स्फेरिकल भी बोल सकते हैं, लेकिन मुझे तो क्या पसंद है, सॉसेज शेप पसंद है, ठीक है। फिर each mitochondria is bounded by a double membrane envelope. एक हमने डबल एनवेलप कहाँ पढ़ा है, एक हमने पढ़ा है न्यूक्लियस में, है ना, न्यूक्लियस की जो न्यूक्लियर एनवेलप है वो डबल मेम्ब्रेन होती है। सिमिलरली mitochondria की भी जो एन, जो you know envelope है वो कैसी होती है, दो मेम्ब्रेन की बनी होती है, आउटर वाली इनर वाली। दोनों मेम्ब्रेन के बीच में क्या होता है, स्पेस होगा। आउटर वाली जो मेम्ब्रेन है वो कैसी होती है, काफ़ी स्मूथ होती है, परमिएबल होती है सभी स्मॉल मॉलिक्यूल्स के लिए और मीडियम मीडियम साइज मॉलिक्यूल्स और आयंस के लिए। अगर हम बात करेंगे इनर मेम्ब्रेन की, तो इनर मेम्ब्रेन कैसी होती है, सिलेक्टिवली परमिएबल होती है और ये क्या करती है, आ, इसके बहुत सारे फोल्ड्स प्रेजेंट होते हैं। जैसे कि ये क्या है, ये हम बोलते हैं कि mitochondria का आउटर मेम्ब्रेन है, ठीक है। इनर मेम्ब्रेन कैसी होती है, इनर मेम्ब्रेन अंदर की तरफ बहुत सारे इसमें फोल्ड्स प्रेजेंट होते हैं और इनर मेम्ब्रेन के इन्हीं फोल्ड्स को हम क्या कहते हैं, इन्हीं को हम क्रिस्टे कहते हैं। सिस्टर्ने अलग होते हैं। सिस्टर्ने हम बोलते हैं कि मेम्ब्रेन बाउंड वेसाइकल्स जो कि फ्लैट होते हैं, एक दूसरे के पैरेलली अरेंज होते हैं, उनको हम कहते हैं क्या, सिस्टर्ने। लेकिन क्रिस्टे क्या होती है, क्रिस्टे हम बोलते हैं कि mitochondria के इनर मेम्ब्रेन अंदर की तरफ बहुत सारे फोल्ड्स उसमें प्रेजेंट होते हैं। ये फोल्ड्स क्यों होते हैं, बेसिकली इनर मेम्ब्रेन क्या करती है ना, अपना सरफेस एरिया बढ़ाती है, है ना। अगर आप इस इनर मेम्ब्रेन को पकड़ के खींच दो तो ये मेम्ब्रेन बहुत लंबी आपको दिखाई देगी, लेकिन क्या होगा, अपने आप को लिमिट करने के लिए, लेकिन एट द सेम टाइम अपने सरफेस एरिया को बढ़ा के रखने के लिए ये बहुत सारे फोल्ड्स बना लेती है। कौन, mitochondria की इनर मेम्ब्रेन। और इनर मेम्ब्रेन के इसी you know बहुत सारे फोल्ड्स को हम क्या कहते हैं, क्रिस्टे कहते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद में आउटर मेम्ब्रेन तो स्मूथ होती है, परमिएबल होती है सभी स्मॉल और मीडियम साइज मॉलिक्यूल्स और आयंस के लिए। इनर मेम्ब्रेन कैसी होती है, सिलेक्टिवली uh, परमिएबल होती है। इन फोल्ड्स को हम क्रिस्टे कहते हैं। The cristae are arranged in characteristic patterns in different cells. फिर इसके बाद में क्या है स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो the space between the cristae is called inner chamber. It is filled with dense fluid called mitochondrial matrix. जैसे कि मैंने आपको बताया कि इनर मेम्ब्रेन क्या होती है, बहुत सारे फोल्ड्स में प्रोड्यूस होती है। इन फोल्ड्स के बीच में क्या प्रेजेंट होती है, स्पेस प्रेजेंट होती है, है ना। और उस स्पेस को हम क्या कहते हैं, उस स्पेस को हम इनर चैम्बर कहते हैं। इस इनर चैम्बर में आ, बहुत सारा आप बोल सकते हो कि डेंस फ्लूइड भरा होता है, जिसको हम माइटोकॉन्ड्रियल फ्लूइड कहते हैं या मैट्रिक्स कहते हैं। इस मैट्रिक्स में एंजाइम्स होते हैं, लिपिड्स होते हैं, ribosomes, RNA, circular DNA and certain ions. अब देखो यहाँ पे mitochondria एक ऐसा cell organelles आया है हमारे पास जिसमें उसके पास खुद के उसके अपने पास डीएनए है। इसके पहले हमने जितने भी ऑर्गेनल्स पढ़े हैं, चाहे वो राइबोसोम्स हो, चाहे वो ईआर हो, चाहे वो गोल्जी बॉडी हो, चाहे वो लाइसोसोम्स हो, किसी ऑर्गेनल के पास उसका खुद का डीएनए था नहीं था। किसके पास निकला? mitochondria के पास निकला।
ठीक है, तो mitochondria क्या है? सॉसेज लाइक शेप होता है, स्फेरिकल ओवल या you know ऐसा शेप भी हो सकता है, रॉड लाइक शेप भी हो सकता है। आउटर मेम्ब्रेन स्मूथ होती है, परमिएबल होती है सभी स्मॉल और मीडियम साइज पार्टिकल के लिए। इनर मेम्ब्रेन क्या होती है? सिलेक्टिवली परमिएबल होती है और बहुत सारे फोल्ड्स में प्रेजेंट होती है। ये फोल्ड्स क्या करते हैं? उसका सरफेस एरिया बढ़ाते हैं। इन फोल्ड्स को हम क्या कहते हैं? क्रिस्टे कहते हैं। क्रिस्टे के बीच में कुछ स्पेस प्रेजेंट होती है, उन स्पेस को हम कहते हैं इनर चैम्बर। इनर चैम्बर के अंदर भरा होता है फ्लूइड, जिसको हम कहते हैं माइटोकॉन्ड्रियल फ्लूइड, जिसमें क्या होता है? Ribosomes, RNA, DNA, lipids, enzymes and certain ions. ठीक है, फंक्शन क्या है? इसको हम कहते हैं सेलुलर रेस्पिरेशन की सीट। जैसे कि मैंने आपको बताया था ना अभी अपनी प्रीवियस, मतलब इसी सेशन में मैंने आपको शुरू में बताया था कि हमको लगता है कि लंग्स के लेवल पे आकर के रेस्पिरेशन खत्म हो जाता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। क्यों? क्योंकि जैसे कि हमने ऑक्सीजन को इनहेल किया, ये ऑक्सीजन हमारे लंग्स में जाती है, लंग्स से फिर कहाँ जाती है? ब्लड में जाती है, ब्लड से कहाँ जाती है? हर एक बॉडी सेल के पास जाती है। बॉडी सेल क्या करता है? डाइजेशन की प्रोसेस से जो ग्लूकोज आया रहता है उस ग्लूकोज को तोड़ा जाता है। किसके प्रेजेंस में? तो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में। ठीक है, कहाँ होता है? सेल के अंदर ही होता है, हर एक बॉडी सेल के अंदर। तो सेल के अंदर जो ग्लूकोज होगा उसको ऑक्सीजन की प्रोसेस की प्रेजेंस में तोड़ा जाएगा। तोड़ने से क्या होगा? एनर्जी रिलीज होगी और साथ ही साथ कुछ कार्बन डाइऑक्साइड भी प्रोड्यूस होगी। कार्बन डाइऑक्साइड को हम सेल से बाहर निकाल देते हैं, अपनी बॉडी से ही बाहर निकाल देते हैं। कैसे? अगेन एक्सहेल करके। अब जो एनर्जी प्रोड्यूस हुई है, एनर्जी कैसे प्रोड्यूस होती है? In the form of ATP. उस एटीपी को स्टोर किया जाता है। एटीपी को हम सेल की एनर्जी करेंसी कहते हैं। ठीक है, क्योंकि जब एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है ना तो उसी एटीपी को हम क्या करते हैं? यूज कर लेते हैं। ठीक है, तो इसीलिए एटीपी क्या होती है? एनर्जी करेंसी होती है हमारे सेल की। mitochondria को हम सेलुलर रेस्पिरेशन की सीट क्यों कह रहे हैं? क्योंकि जो मैंने आपको अभी अभी बताया है ना कि ग्लूकोज का क्या होता है, ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होता है in the presence of oxygen. ये कहाँ होता है? सेल में तो होता है, लेकिन सेल में कहाँ? mitochondria में। इसीलिए हम ग्लूकोज का जो ब्रेकडाउन होता है in the presence of oxygen, इसको हम कहते हैं सेलुलर रेस्पिरेशन, क्योंकि रेस्पिरेशन सेल्स के लेवल पे हो रहा है और ये कहाँ होता है? सेल में, mitochondria में होता है। Mitochondria are often described as power house of the cell या storage batteries of the cell, and ATP is known as energy currency of the cell. जैसे कि मैंने आपको बताया कि ग्लूकोज मतलब सेल है, सेल में ग्लूकोज भी है, उसमें ऑक्सीजन भी है। सेल के mitochondria में क्या होगा? ग्लूकोज का ब्रेकडाउन होगा in the presence of this oxygen. क्या होगा? कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होगी, एनर्जी प्रोड्यूस होगी। इस एनर्जी को हम स्टोर कर लेते हैं in the form of ATP. ATP क्या है? Energy currency of the cell. ये सब चल कहाँ रहा है? ये सब चल रहा है माइटो सेल के mitochondria में। एनर्जी कहाँ प्रोड्यूस हो रही है? सेल के mitochondria में। इसीलिए सेल के mitochondria को हम power house of the cell कहते हैं या स्टोरेज बैटरीज कहते हैं। ठीक है, चलो।